हेलो दोस्तों, अभी हाल ही में सूर्यकुमार यादव से उनकी दो बेहतरीन पारियों के बारे में पूछा गया। आपको बता दें, सूर्यकुमार यादव इस समय शानदार फॉर्म में चल रहे हैं। उन्होंने पिछले कुछ समय से अपनी बल्लेबाजी से काफी प्रभावित किया है। उन्होंने भारत के लिए कई मैच जिताऊ पारियां खेली है। सूर्यकुमार यादव टी बीस रैंकिंग में पहले स्थान पर हैं। एक इंटरव्यू के दौरान उनसे पूछा गया कि आपके द्वारा खेली गई पसंदीदा इनिंग कौन सी है। उन्होंने इस सवाल का जवाब देते हुए दो इनिंग्स को लिस्ट में रखा। सूर्यकुमार यादव ने कहा, मुझे लगता है जब मैंने डेब्यू किया था तब मैंने अर्धशतक जड़ा था। हमने वह मैच जीत लिया था। वो मेरे लिए बेहतरीन पारी थी। बता दें कि सूर्यकुमार यादव ने भारत के लिए 2021 में नरेंद्र मोदी स्टेडियम में डेब्यू किया था। उन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ पहले मुकाबले में तीन छक्के और छह चौके जड़े थे। इसके अलावा उन्होंने ipl में खेली एक पारी को लिस्ट में रखा। उन्होंने ipl 2019 के दौरान मुंबई इंडियंस की ओर से खेलते हुए चेन्नई सुपर किंग्स को हराया था। उन्होंने कहा, 2019 क्वालिफायर का पहला मुकाबला सीएसके और एमआई के बीच हुआ था। 130 या 135 रनों के छोटे लक्ष्य का पीछा करना मुश्किल था। वहां मैंने नाबाद इकहत्तर रनों की पारी खेली थी और हमने यह मैच जीत लिया था। मैं उस पारी को बार-बार देखना पसंद करूंगा। बता दें कि चेन्नई सुपर किंग्स उस मुकाबले में पहले बल्लेबाजी करते हुए 131 रन ही बना सकी थी। चेज करने उतरी मुंबई इंडियन ने जल्दी विकेट गंवा दिया। रोहित शर्मा चार, क्विंटन डी कॉक आठ, ईशान किशन शून्य कर आउट हो गए, लेकिन सूर्यकुमार मैदान पर डटे रहे और उन्होंने जीत दिला दी। तो इन दो पारियों को सूर्यकुमार यादव ने अपनी यादगार पारियों की लिस्ट में सबसे ऊपर रखा ही। ऐसी ही और बेहतरीन और लेटेस्ट न्यूज के लिए please subscribe and like the channel.